हेलो दोस्तों, अब हमारे CA इंटरमीडिएट का आखिरी पेपर आ चुका है। मैं उम्मीद करता हूं सारे पेपर आपके बहुत अच्छे गए होंगे बेटा। और अब लास्ट पेपर जो है वो हमारे सामने एफएम और एसएम का है। मैं अपने सब्जेक्ट एसएम की बात करता हूं और आपको बढ़िया 5 मिनट के अंदर बताता हूं कैसे आप बढ़िया स्कोर कर सकते हो अपने स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के पेपर में। ध्यान से देखो बेटा, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के लास्ट 3 अटेम्प्ट के पेपर का एनालिसिस स्क्रीन पर आपके सामने है। 1 से लेकर 5 तक के चैप्टर हैं, छोटा सा सिलेबस उन्होंने कर दिया है, पर हर चैप्टर में से वो एग्जाम में क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। कुछ चौंकाने वाली बातें भी हैं, ध्यान से देखिए। जैसे आप introduction to SM chapter number 1 देख रहे हैं, इसमें बेटा आप मई 23 देखिए, एक क्वेश्चन आया, हर क्वेश्चन 5 नंबर का होता है। फिर आप नवंबर 23 में देखिए 2 क्वेश्चन आए, मतलब 10 मार्क्स। और फिर लेटेस्ट एग्जाम जो मई 24 हुआ उसमें भी 10 मार्क्स का है। अभी मैं पेपर भी आपको बताऊंगा कैसे आप बड़ा स्कोर करेंगे, केस स्टडी बेस्ड पेपर होता है, अच्छे से सुनिएगा। अब उसके बाद चैप्टर नंबर 2 देखिए। चैप्टर नंबर 2 पिछले 3 अटेम्प्ट में एक एक क्वेश्चन आए और आखिरी अटेम्प्ट में 2 क्वेश्चन आए। अब चौंकाने वाली बात यह है कि चैप्टर नंबर 3 जिसका नाम है इंटरनल एनवायरनमेंट, ये वाले चैप्टर में जो पिछला अटेम्प्ट में 24 का रहा, जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, उसमें भाई साहब 5 क्वेश्चन आए। विश्वास नहीं हो रहा है कि 5 क्वेश्चन एक चैप्टर में से पूछे, मतलब 25 नंबर का पेपर 35 मार्क्स में से 25 मार्क्स का पेपर सिर्फ एक चैप्टर में से आया, इंटरनल एनवायरनमेंट। दोस्तों इंटरनल एनवायरनमेंट में से 5 क्वेश्चंस आने से संकेत मिल गया कि इंस्टीट्यूट के बारे में एक ही बात कॉन्फिडेंस से कही जा सकती है कि कोई बात कॉन्फिडेंस से नहीं की जा सकती है। इसलिए हर चैप्टर को बहुत इंपॉर्टेंट मान के पढ़ाई करके पेपर में उतरिएगा। आप देख सकते हैं बेटा, जैसे कि नवंबर 23 में एक भी नहीं पूछा, और चैप्टर 3 की बात कर रहा हूं, और मई 24 में 5 क्वेश्चन पूछ ले। 35 मार्क्स का पेपर जो आता है वो सब्जेक्टिव है और 15 मार्क्स का पेपर ऑब्जेक्टिव है। हम सब जानते हैं ऑब्जेक्टिव को शुरू में नहीं करना, ऑब्जेक्टिव टिपिकल क्वेश्चन होते हैं, घुमा घुमा के पूछता है। आप पेपर के एंड में या पेपर के खत्म होने के पहले बीच में आप ऑब्जेक्टिव कर सकते हैं। चैप्टर नंबर 4 को देखिए बेटा, स्ट्रेटेजिक चॉइसेस, और चैप्टर नंबर 4 में भी 1 2 2, एक क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन आए। और एक बार फिर चौंकाया इंस्टीट्यूट ने मई 23 का एग्जामिनेशन, और आप देख सकते हैं उसमें 5 क्वेश्चन एक ही चैप्टर में से आ गए, और 5 क्वेश्चन मतलब 25 मार्क्स। और फिर उसके बाद आप देखें नवंबर 23 में चैप्टर नंबर 5 में से एक भी नहीं पूछा। तो एनालिसिस करके सर एक लाइन में बात बोलो, क्या बोलना चाहते हो? मैं ये बोलना चाहता हूं बच्चों कि किसी भी चैप्टर को अंडर एस्टिमेट मत करना, सारे चैप्टर पूरे कंप्लीट करके जाना, पहली चीज। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, बेटा पेपर केस बेस्ड वाला आता है, केस होते हैं उसके अंदर केस, तो केस को करते समय डरना नहीं है, उसकी आखिरी लाइन पढ़ना है। वायलेट कलर से जो लिखे हैं वो केस बेस्ड क्वेश्चन है, रेड कलर से जो लिखे हुए हैं वो आईएमपी क्वेश्चन है। तो मैं जैसे ये क्वेश्चन पढ़ा तो आप देखो इसमें क्या था, नेम the strategic levels, मतलब स्ट्रेटेजिक लेवल्स पूछे जा रहे हैं भाई, फंक्शनल लेवल, फिर बिजनेस लेवल, कॉर्पोरेट लेवल। फिर देखो उसके बाद में लिमिटेशंस ऑफ स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट। Case कुछ भी हो, आखिरी सीधे वर्ड पढ़ के समझ में आ जाता है दोस्तों वो क्या पूछना चाहता है, और वो बहुत सिंपल आंसर्स होते हैं, अपने को सब पता है, हमने क्लास में सारा डिस्कस करा है। Proactive approach and reactive approach, मतलब केस नहीं भी पढ़ा तो भी पता है कि नीचे 3 क्वेश्चन स्टैंडर्ड है जो हमने करे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर अगला जो है वो देखिए, वो पूछ रहा है duties and responsibilities of CEO, chief executive officer के रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये भी हमारा करा हुआ है। और देखिए बेटा benefits of strategic management, benefits of strategic management आपको पता ही है, FD, PLC, FD, futuristic defence mechanism, proactive, longevity, ऐसे सब करके अपन ने पॉइंट्स देखे थे। रेड से जो दिए हैं वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पिछले 3 अटेम्प्ट का पेपर एनालिसिस दे रहा हूं मैं, बिल्कुल शॉर्ट एंड क्रिस्प और टाइट करके इस वीडियो में देखते जाइएगा। चैप्टर नंबर 2 में मैं एंट्री मारता हूं। ब्लैक कलर वाले क्वेश्चन जनरल क्वेश्चन है, वायलेट कलर से लिखे हुए क्वेश्चन जो है वो केस बेस्ड क्वेश्चन है, और रेड वाले जो क्वेश्चन है वो आईएमपी क्वेश्चन है। कोई भी बच्चा जो हमारा है और उसको अगर ये वीडियो देखने को मिल रहा है तो स्कैनर उसके पास ऑलरेडी है जिसमें ये सब दिया हुआ है। कलर्ड बुक से बेटा अपन सबको पता है। और जो बच्चे हमारे PACE के स्टूडेंट नहीं भी हैं या जो मुझसे पहली बार इंटरैक्ट कर रहे हैं वो भी चाहें तो बेटा नीचे मेरा नंबर दिया गया है 9827029253, उस पर आप व्हाट्सएप करें, अपना नाम लिखें, अपना शहर लिखें, तो मैं आपको ये पीडीएफ भेज दूंगा जो मैं आपको दिखा रहा हूं, जिसमें पिछले 3 अटेम्प्ट के पेपर का एनालिसिस है। टिपिकल क्वेश्चंस केस बेस्ड वाले वायलेट कलर के, जनरल क्वेश्चन ब्लैक कलर के और आईएमपी क्वेश्चन रेड कलर से, तो अच्छा एनालिसिस हो जाएगा। बच्चों क्वेश्चन नंबर 7 में देखें आप, मैं इसकी आखिरी लाइन पढ़ रहा हूं, केस बेस्ड क्वेश्चन है ये। Explain the different ways in which interaction of business with its environment can be helpful in developing successful strategy. बताइए कौन से तरीके हैं जिससे बिजनेस इंटरैक्ट करता है एनवायरनमेंट से और इससे उसको स्ट्रेटेजी बनाने में मदद मिलती है। तो ये कोर आइडिया है ऊपर के पूरे केस का। ये एक टिपिकल क्वेश्चन जरूर था। और देखिए बेटा चैप्टर नंबर 1 में काफी केस बेस्ड क्वेश्चन पूछे, चैप्टर नंबर 2 में थोड़े कम पूछे, पर हो सकता है इस बार 5 के 5 क्वेश्चन जो है वो पूछ ले वो इधर से। हालांकि 7 क्वेश्चन आते हैं 5-5 नंबर के हिसाब से 35 मार्क्स के। चैप्टर 3 में मैं पहुंच गया बेटा, रेड से आईएमपी क्वेश्चन है, क्लास में अपन ने सब बादल पॉइंटर्स बना के पढ़ा हुआ है बेटा।
अब टिपिकल क्वेश्चन जो है केस वाले, ओ हो हो, ये मैं क्या देख रहा हूं, chapter नंबर 3 जो है इसमें अभी तक कोई भी केस बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछा है, तो कौन जाने इस अटेम्प्ट में केस बेस्ड क्वेश्चन आ जाए भाई, ऐसा भी हो सकता है। chapter नंबर 4 पर आइए, ध्यान से देखिएगा, स्ट्रेटेजिक चॉइसेस, क्योंकि चार ही चैप्टर्स है बेटा, भर भर के वो हर चैप्टर में से पूछ रहा है। ये हेल्थ फार्मा की केस स्टडी देके रखी हुई है, मैं इसकी आखिरी लाइन पढ़ूंगा, which type of growth strategy. तो हमको ग्रोथ स्ट्रेटेजीज पूरा एक चैप्टर है, हमको बहुत अच्छे से पता है, एक्सपेंशन, रिट्रेंचमेंट, कॉम्बिनेशन, स्टेबिलिटी, और इनमें से एक्सपेंशन ग्रोथ स्ट्रेटेजी के सब पार्ट भी बताए, वो अपने को ढूंढ के लिखने थे। कौन सी ग्रोथ स्ट्रेटेजी आइडियल होगी ये पूछा जा रहा है इस क्वेश्चन में, और डिफरेंस क्या है उन दोनों ग्रोथ स्ट्रेटेजीज के बीच में पूछा जा रहा है। केस बनाकर वो डराता है, लिखना अंदर कंटेंट वही होता है, केस को थोड़ा कोरिलेट कर दो जो अपन ने क्लास में सब डिस्कस करा हुआ है। परफेक्ट बेटा। फिर उसके बाद में ये देखो रेड से आईएमपी और इजी क्वेश्चन है बेटा, जो हाई फ्रीक्वेंसी क्वेश्चन है उसको रेड से करा हुआ है मैंने। अब ये chapter नंबर 5 और आखिरी, इसको आप देख सकते हैं बेटा, इसमें भी केस बेस्ड क्वेश्चन आए। मतलब दोस्तों जहां जहां चैप्टर में केस बेस्ड क्वेश्चन नहीं आए उन चैप्टर में से केस बेस्ड क्वेश्चन आने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है। अब ये देखो बच्चा मेरे, ये वाला केस आपके सामने आया, मैं सीधे आखिरी लाइन पढ़ रहा हूं, बहुत स्मार्ट वर्क कर रहा हूं बेटा। लीडरशिप स्टाइल कौन सी है? ओहो, ट्रांसफॉर्मेशनल ट्रांजैक्शनल लीडरशिप स्टाइल है, तो ये उसका है। कैरेक्टरिस्टिक्स लिखने उस लीडरशिप स्टाइल के, और वो कंडीशंस बतानी है जिन कंडीशंस में ये लीडरशिप अप्रोप्रिएट होती, सब करा हुआ है। आईएमपी क्वेश्चन रेड में आप देख ही सकते हैं, इजी क्वेश्चन है, हाई फ्रीक्वेंसी क्वेश्चन है। मैं केस बेस्ड क्वेश्चन पर आपका ध्यान ले जाना चाहता हूं, केस बेस्ड पेपर आ रहा है। बोया, और सीधे बोया देखा और उसके बाद में बिल्कुल कुछ भी बोने की जरूरत नहीं, सीधे आखिरी लाइन पढ़ लो। स्ट्रेटेजिक मॉडल कौन सा है आप बताइए, और स्ट्रेटेजिक मॉडल के लिमिटेशंस कौन से हैं ये आप बताइए। ऐसे करके वो क्वेश्चंस पूछ रहा है। तो दोस्तों 100 बात की एक बात, अच्छे से पेपर में देखिएगा किस चैप्टर में उसने कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे हैं, और उस पर ध्यान देने के साथ साथ सभी चैप्टर्स पर ध्यान दीजिएगा, और यह भी देखिएगा कि उसने कब केस नहीं पूछा। मैं वापस से रिपीट करता हूं, जैसे chapter नंबर 2 में भी केस पूछा, 1 में भी पूछा, chapter नंबर 3 में केस नहीं पूछा, शायद इस अटेम्प्ट में केस आएगा। chapter नंबर 4 में केस पूछा और chapter नंबर 5 में भी केस पूछा। तो केस की आखिरी लाइन पढ़ने से हमें समझ में आ जाता है कि वो किस टॉपिक के बारे में है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप बहुत अच्छे से तैयारी करके ये आखिरी paper, you will put the last nail in the coffin and come out with the flying colours. That's all for today. मेरा नंबर्स आपके पास में है बेटा, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए जो मैं आपको दिखा रहा हूं तो you just need to ping me on this number.
अपना नाम लिखिए, अपना शहर लिखिए और मैं आपको ये पीडीएफ भेजूंगा जिसमें पिछले 3 अटेम्प्ट के पेपर का एनालिसिस है और केसेस हैं, और जिससे आप समझ पाएंगे कि कौन से टिपिकल और हाई फ्रीक्वेंसी क्वेश्चंस हैं। That's all for today. Signing off. Take care. Thank you. All the best. God bless. Love you all and bye-bye.